हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस वीडियो में देखते हैं कि हम virtualbox में वर्चुअल network क्रिएट कैसे करते हैं। यानी कि ये जो मैंने तीन मशीन्स अलग अलग install की हैं, server 2008, server विस्टा और server 2008 दूसरी बार, इनके बीच में एक वर्चुअल network कैसे install किया जा सकता है। मुझे डिवाइसेस में जाना है और यहाँ पे मेरे पास है network अडेप्टर्स। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो ये network अडेप्टर होता है ये नेट पे होता है, यानी कि network एड्रेस ट्रांसलेशन, जिससे कि ये बाहर ले जो बाहर हमारा सिस्टम है इंटरनल network और एक्सटर्नल network को कनेक्ट करने के काम आता है हमारा नेट। ये प्राइवेट आईपी एड्रेसेस को पब्लिक आईपी एड्रेसेस में ट्रांसलेट कर सकता है और प्राइवेट इंटर जो इंटरनेट में मेरा network चल रहा है उसको इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर सकता है। तो इसको मुझे हटा के इंटरनल network पे लेके आना है और इसको ओके प्रेस करना है। इसी तरीके से जो मेरी दूसरी मशीन्स हैं, जैसे कि मेरे विस्टा मशीन या मेरा server जो आ, मैंने सेकंड server install किया है उसमें से उस पर भी करना है। तो देखिए अभी ये फ़िलहाल क्या हो गया कि मेरा माउस अंदर इसके अंदर रुक गया है। तो मेरे को अगर इसमें से माउस रिलीज़ करवाना है तो मुझे देखिए यहाँ राइट साइड पे लिखा आ रहा है राइट कंट्रोल, तो मुझे राइट कंट्रोल की प्रेस करनी पड़ेगी। ये देखिए इससे मेरा माउस रिलीज़ हो गया है। मुझे दोबारा से नेटवर्क्स पे जाना पड़ेगा और यहाँ से नेट से हटा के इसको भी इंटरनल network पे कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो ऐसा करने से मैं सभी मशीन्स के बीच में एक अपना इंटरनल network बना सकता हूँ जो कि बाहर वाले network से कनेक्टेड नहीं होके एक इंटरनली अपना ऐसा वर्चुअल network बन जाएगा जैसे कि ये सभी मशीन्स आपस में कनेक्टेड हो थ्रू स्विचेस और आपस में ये कम्युनिकेट भी कर सकती हैं। तो इस तरीके से हम virtualbox के अंदर एक वर्चुअल network क्रिएट कर सकते हैं जिसके ऊपर हम इन वर्चुअल मशीन्स में जो भी काम करेंगे और अपनी टेस्टिंग जो आगे फ्यूचर में करेंगे उसको परफॉर्म कर सकते हैं। एक और मैं बात आपको बता दूं कि जो हम सॉफ्टवेयर्स यहाँ यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि ये कंट्रोल ऑल्ट डेल आ रहा है, तो आप इसको कंट्रोल ऑल्ट डेल ना करके सिर्फ virtualbox में कंट्रोल डेल करेंगे तो आपके सामने ये वही काम करेगा जैसे आपका रियल मशीन पे कंट्रोल ऑल्ट डेल करता है। अगर आप कंट्रोल ऑल्ट डेल कर देंगे तो आप अगर आप कंट्रोल ऑल्ट डेल कर देंगे तो यहाँ से ये एक्चुअल मशीन का कंट्रोल ऑल्ट डेल प्रेस हो जाएगा। तो आपको सिर्फ यहाँ पे जो राइट कंट्रोल है और डेल है उसको प्रेस करना है। तो मैं पासवर्ड डालता हूँ वन टू थ्री, जो भी मेरा पासवर्ड है। और इसी तरीके से दोबारा से आईसीटी के ऊपर पहुँच गया है। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि जो हम सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, अगर जैसे कि microsoft का server, तो जब भी हम इसको install करेंगे तो ये कुछ समय के लिए हमें आजकल server जो हैं वो फ्री मिल रहे हैं। जैसे कि ये server है, ये सिक्सटी डेज़ के हमारे पास ग्रेस पीरियड है जिसमें हम इसको एक्टिवेट कर सकते हैं और इसको अभी भी एक्टिवेट कर सकते हैं। तो आजकल microsoft ने जो भी प्रोडक्ट्स प्रोवाइड कर रहे हैं वो एक समय के लिए आपके पास फ्रीली अवेलेबल हैं।